Hello everyone, modern Indian history की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये हमारा आठवां सेशन है, आप पहले के वीडियोस प्लीज जाकर देख लें। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट होगा किस किस एग्जाम के लिए, जाहिर सी बात है UPSC स्टेट पीसीएस, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूपीपीसीएस जो 2020 वाला होगा प्री, उसके लिए, और BEO RO ARO जैसी प्री एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो बहुत ध्यान से आपको वीडियो देखना है, एंड तक देखना है। मेरा नाम श्रद्धा है, मैंने एमएससी किया है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से, उसके बाद मैंने बीएड किया है। तो ये आज का हमारा टॉपिक होगा, उसमें हम समझेंगे Emergence of Swarajists यानी कि स्वराज्यों का उदय, साथ ही साथ समाजवादी शक्तियां जो थी, समाजवादी विचारों का उदय होता है उसे समझेंगे। साथ ही साथ उसी के बाद हमें देखने को मिलती हैं दूसरे चरण की क्रांतिकारी गतिविधियां, उन्हें समझेंगे, और कुछ अन्य शक्तियों का उदय होता है, इन सबको आज हमें ठीक से देखना है, समझना है। सबसे पहले हम समझते हैं स्वराजिस्ट और नो चेंजर्स के बारे में। आखिरकार ये स्थिति क्यों बनती है कि कांग्रेस के समक्ष फिर से दोबारा एक विभाजन की स्थिति हमें यहाँ पर देखने को मिलती है, दो प्रकार के विचार सामने आते हैं। दरअसल हुआ क्या था कि हमने असहयोग के लास्ट में समझा था कि जो gandhi जी थे, gandhi जी को छह साल की जेल हो गई थी, सिक्स ईयर की इनको जेल हो गई थी। तो एक प्रकार से जो आंदोलन था वो पूरी तरह से इनएक्टिव फेज में चला गया था। तो यहाँ पर विचार उभरता है कि अब कैसे आंदोलन को बनाए रखा जाए, कैसे जनता में एक शक्ति संचालित होती रहे, आखिर क्या किया जाए। तो एक विचार उभर कर आता है कि क्यों ना हम लोग लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है इसके इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें, इसका बहिष्कार करने के बजाय, क्योंकि पहले की जो रणनीति थी वो बॉयकॉट की थी, बहिष्कार की थी कि हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, हम वोट नहीं करेंगे, इस टाइप के विचार थे। तो ये इनको बोला गया स्वराजी, ठीक है, स्वराजिस्ट ने बोला गया। जबकि कुछ लोगों ने इसका विरोध किया, बोले कि नहीं ऐसा कैसे संभव हो सकता है, हम लोग तो विरोध करने वाले हैं, हम कैसे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और इसमें पार्टिसिपेट करने का मतलब तो ये होगा कि हम सरकार की, सरकार का साथ दे रहे हैं। तो इसमें एक दूसरा खेमा सामने आता है कांग्रेस का, जो कि लीड कर रहा, जिसको लीड किया था सी राजगोपालाचारी जी, वल्लभ भाई पटेल जी, राजेंद्र प्रसाद, एम ए अंसारी, ये सब यहाँ पर सामने आते हैं। इनको बोला गया नो चेंजेस, कि हमें ये चेंज नहीं चाहिए, ये जो नया आप लोग बता रहे हैं, I don't, we don't like this type of change at all. तो यहाँ पर कौन कौन सामने आया, नाम याद कर लीजिए, सी राजगोपालाचारी, वल्लभ भाई पटेल, राजेंद्र प्रसाद, एम ए अंसारी, ये लोग बन गए नो चेंजर। ये लोग बोले कि हमें कोई चेंज यहाँ पर नहीं चाहिए। तो no changer oppose council entry, इन्होंने अपोज किया काउंसिल में एंट्री को, और उन्होंने बोला कि हमें ध्यान लगाना चाहिए कंस्ट्रक्टिव वर्क, कंस्ट्रक्टिव वर्क पे, रचनात्मक कार्यों पे, and continuation of the boycott and non cooperation, कि असहयोग और जो बॉयकॉट है उसको हमें कंटिन्यू करना चाहिए, and quit preparation for the resumption of for the suspended civil disobedience movement. तो इन्हों-, इन्होंने बोला कि जो हम आप लोग सोच रहे हो कि Civil डिसोबीडियंस जो है उसको स्थगित कर दिया जाए, तो ऐसा नहीं है, इसको चलाते रहते हैं हम लोग कंस्ट्रक्टिव काम और बॉयकॉट और नॉन कॉपरेशन के माध्यम से हम लोग इसे चलाते रहते हैं।
Congress and announce the formation of the Congress Khilafat Swaraj party. तो अब यहाँ पर क्या होता है कि ये लोग इस्टेब्लिश करते हैं कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी। कौन? स्वराजी लोग बोलते हैं कि अब हम कांग्रेस, मतलब कांग्रेस में ये लोग मान नहीं रहे थे, ये जो दूसरा खेमा था ये राजी नहीं होता है कि हम इसमें पार्टिसिपेट करें। तो इनका विरोध करते हुए जो स्वराजी थे उन्होंने बोला कि हम कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी बना रहे हैं, जिसको कि साधारण भाषा में स्वराज पार्टी भी बोला गया, स्वराजिस्ट पार्टी भी बोला गया। इसको लीड करने वाले कौन नेता थे? वहां पर थे सी आर दास जी, इसके प्रेसिडेंट थे वो, सी आर दास जी प्रेसिडेंट बने और मोतीलाल नेहरू उसके सचिव बनते हैं। मोतीलाल नेहरू सेक्रेटरी इसका संभालते हैं, इसका सचिवालय संभालते हैं। ठीक है, इतनी बातें हुई। तो हमने क्या पर, यहाँ पे समझा कि दो खेमे बट गए, एक हो गया स्वराजी का खेमा और दूसरा हो गया नो चेंजर का खेमा। नो चेंजर में आते थे राजेंद्र प्रसाद, एम ए अंसारी, वल्लभ भाई पटेल, सी राजगोपालाचारी और स्वराजिस्ट में आते थे सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। तो इन्होंने 1923 में कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी की स्थापना करी, जो कि स्वराज पार्टी भी कराती है, स्वराजिस्ट पार्टी भी कराती है। इसके बाद जो स्वराजिस्ट थे इनका आर्ग्यूमेंट क्या था, इनका क्या बोलना था इस बारे में कि इसमें पार्टिसिपेट क्यों करना चाहते हैं। इनका मानना था कि entering in the council would not negate the non cooperation programme. इन्होंने बोला कि ये असहयोग का मतलब हम असहयोग से पलायन नहीं कर रहे हैं, हम नहीं बोल रहे हैं कि हम असहयोग से हट रहे हैं, ऐसा नहीं है, बल्कि ये हमें एक और एक और द्वार दे रहा है, मतलब एक और फ्रंट दे रहा है जहां से हम लोग अपना असहयोग की रणनीति को चालू कर सके। मतलब क्या कि हम जाएंगे लेजिस्लेटिव काउंसिल में, हम वहीं के उसके अंदर ही असहयोग कर देंगे, उसी में हम लोग वहाँ की कोई एक्टिविटी को हम नहीं आगे बढ़ने देंगे। तो एक प्रकार से ये असहयोग से हम कुछ नहीं कर रहे हैं, हम असहयोग को बढ़ाने के लिए एक और ब्रॉड मतलब अरेना दे रहे हैं, एक एरिया दे रहे हैं। It is a time to of political vacuum, council work would serve to enthuse the masses and keep up their morale. तो उन्होंने बोला कि जो मासेस हैं वो काफ़ी डिमोरलाइज हो चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में अगर यहाँ पर जो राजनीतिक निष्क्रियता और राजनीतिक जो यहाँ पर निर्वाध की स्थिति बन गई है, तो हम अगर यहाँ पर ऐसा काम करेंगे, काउंसिल में काम करेंगे, तो जो जनता है उसमें कहीं ना कहीं उनका जो मोराल है वो वो मतलब हायर हो जाएगा। Entry of nationalist would deter the government from stuffing the council with undesirable element. इनका ये भी बोलना था कि अगर हम नई इलेक्शन लड़ेंगे तो ऐसा तो नहीं कि कोई नहीं लड़ेगा, कुछ और लोग लड़ेंगे इलेक्शन, और हो सकता है वो अनडिजायरेबल हो, अवांछनीय तत्व हो, तो उनकी एंट्री यहाँ पर हो जाएगी। तो हमारे लड़ने से क्या होगा कि कम से कम हम इन लोगों को तो बचाव, इन लोगों से बचाव कर सकेंगे लेजिस्लेटिव असेंबलीज का। तो उन्होंने बोला कि to provide legitimacy to government measure. तो उन्होंने बोला कि जब ऐसे लोग आ जाएंगे अनवांछित वाले तो ये जो गवर्नमेंट है उसको ही सहयोग करेंगे, तो ये काफी गलत होगा, इसलिए हमारा यहाँ पर भाग लेना अच्छा है, ठीक है। Council could be, could be used as an arena of political struggle. इन्होंने बोला कि राजनीतिक संघर्ष को बढ़ाने के लिए ये काउंसिल एक क्षेत्र के रूप में काम करेंगी। There were no intention to use of the councils as organ for gradual information of gradual transformation of colonial rule. इन्होंने बोला कि हम ऐसा नहीं कि वहां पर जाके हम उपनिवेशवादी जो शासन है उसको ही बढ़ाने के लिए और धीरे धीरे उसी को मजबूत करने के लिए हम जा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम राजनीतिक जो हमारा संघर्ष है हम उसे ही बढ़ाने के लिए यहाँ पर जा रहे हैं। ये सब इनके आर्ग्यूमेंट थे स्वराजिस्ट के।
इसके बाद हम देख लेते हैं नो चेंजेस जो थे, जो उनका बोलना था कि हमें कोई परिवर्तन नहीं चाहिए, तो परिवर्तन विरोधी जो हिंदी में कह सकते हैं, तो उनका क्या आर्ग्यूमेंट था। इन्होंने बोला कि argued that the parliamentary work would lead to the neglect of the constructive work. तो अगर हम अगर संसद में पार्टिसिपेट करेंगे तो ये जो कंस्ट्रक्टिव वर्क, रचनात्मक कार्य जो है, इसको निग्लेक्ट हम लोग करेंगे। लॉस ऑफ रिवॉल्यूशनरी जील, जो क्रांतिकारी प्रकार का लोगों के अंतर्गत, लोगों के हृदय में जो भावनाएँ उभरी हैं, तो ये कहीं ना कहीं धूमिल हो जाएँगी। And to the political corruption, तो आखिरी में क्या होगा कि राजनीतिक जो भ्रष्टाचार है उसकी स्थिति उत्पन्न होगी। मतलब ये भी था ना एक कॉन्सेप्ट कि अभी तक तो हम बहिष्कार कर रहे थे, अब अगर हम पार्टिसिपेट करेंगे तो हम अपने ही नियम से अलग हो रहे हैं, समझ रहे हैं आप। तो अपने नियम से अलग हो रहे हो तो ऐसी स्थिति में जनता में क्या मैसेज जाएगा। तो ये सारी बातें भी थी। तो ये सब यहाँ पर नो चेंजेस अपनी बात रखते हैं। अब क्या होता है कि अब दोनों ये बात समझ रहे होते हैं कि जैसे 1907 में सूरज सूरत का विभाजन हो गया था, मतलब कांग्रेस का जो मतलब नरम दल था और गरम दल था, इन दोनों में डिवीजन हो गया था। और उन्होंने बाद में पाया था कि ऐसा है कि ये जो ब्रिटिश हैं ये हमें डिवाइड ही करना चाहते थे और अलग होने से किसी का भी लाभ नहीं हुआ था, बल्कि दोनों की हानि हुई थी। तो अब यहाँ पर क्या सोचते हैं लोग कि अब हम लोग डिवाइड होना अफोर्ड नहीं कर सकते किसी भी हालत में। तो ये मानते हैं कि gandhi जी की जो लीडरशिप है वो इम्पोर्टेंट है, gandhi जी को लीड करना है हम, हम दोनों को ही, ये मतलब इस मामले में दोनों लोग श्योर थे। तो क्या होता है कि इस बात को ध्यान में रखते हुए कि दोनों लोग कॉम्प्रोमाइज करते हैं, कॉम्प्रोमाइज करते हुए एक मीटिंग होती है सितंबर 1923 में दिल्ली में। सितंबर 1923 में एक मीटिंग हो रही है दिल्ली में। वहां पर क्या डिसाइड किया जाता है, the election to the newly constituted legislative assembly and to the provincial assembly were to be held in November 1923। तो उन्होंने बोला कि यहाँ पर 1923 में इलेक्शन होंगे तो इस पर हम लोग मतलब पार्टिसिपेट करेंगे, इस बारे में क्या करना है तो इस पर विचार किया गया यहाँ पर 1923 में दिल्ली में जो मीटिंग हुई। तो यहाँ पर जो स्वराजिस्ट थे अब यहाँ पे इलेक्शन में उतरते हैं और इनके इलेक्शन का मैनिफेस्टो क्या था इसको हम लोग देख लेते हैं। मैनिफेस्टो मतलब होता है घोषणा पत्र कि अगर हम इलेक्शन के बाद हम क्या-क्या यहाँ पर लाएंगे। तो ये रिलीज होता है अक्टूबर 1923 में, सितंबर में चुनाव होने थे। सॉरी, कब चुनाव होने थे यहाँ पर हमने क्या देखा, सितंबर में, सितंबर में मीटिंग हुई है, अक्टूबर में चुनाव होने थे, मतलब अक्टूबर में रिलीज हुआ है ये पेपर। द स्वराजिस्ट मैनिफेस्टो टू का स्ट्रॉन्ग एंटी इंपीरियलिस्ट लाइन, तो इसने स्पष्ट किया कि इनके अंतर्गत जो था उपनिवेशवाद के काफी विरोधी विचार यहाँ पर सामने आए, जैसे कि guiding motive of British in governing India lay in self selfish interest of their own country. इन्होंने बोला कि जो ब्रिटिश का जो यहाँ पे रूल करने का जो आइडिया है वो यही है कि काफी सेल्फिश है, उनका जो स्वार्थ, स्वार्थ है यहाँ पर काफी यहाँ पर दृढ़ है। So called reform were only a blind to further the sad interest under the pretence of the granting the responsible government. उन्होंने बोला कि ये बेवकूफ बनाने वाला काम एक प्रकार से उन्होंने किया है। जो रिफॉर्म लाए गए थे उन्होंने ना कोई रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट यहाँ पर लाई है, कुछ नहीं लाया। जो रियल ऑब्जेक्टिव क्या था, to continue the exploitation of the unlimited resources, जो हमारे यहाँ जो अभूतपूर्व जो बहुत ज़्यादा अनलिमिटेड रिसोर्सेज है उसको ही यूज करना और यूटिलाइज करना, एक्सप्लॉइट करना यहाँ पर इनका काम था। By keeping Indians permanently in the sub Subservient position in the Britain. तो जो और जो इंडियंस हैं इनको ये हमेशा अधीनस्थ अवस्था में रखते हैं अपने ब्रिटेन ब्रिटेन के लोगों की तुलना में, और ऐसा करके क्या करते हैं, जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज है भारी मात्रा में, इसको पूरी तरह से एक्सप्लॉइट करते हैं। ये सभी इनका उद्देश्य रहता है। Swarajist would present the nationalist demand of the self government in council. इन्होंने बोला कि हम जो सेल्फ गवर्नमेंट है, स्वशासन, इसकी डिमांड काउंसिल के समक्ष रखा करेंगे। If this demand was rejected, they would adopt a policy of uniform, continuous and consistent obstruction within the council to make governance through council impossible. तो उन्होंने बोला कि अगर ये हमारी सेल्फ गवर्नमेंट वाली जो डिमांड है अगर वो फेल होती है, नहीं एक्सेप्ट करते हैं ये लोग, तो हम क्या करेंगे, यूनिफॉर्म एक मतलब लगातार एक प्रकार से कंटिन्यूअस लगातार कंसिस्टेंट मतलब ही लगातार ऑब्स्ट्रक्शन करेंगे। किसका मतलब ऑब्स्ट्रक्शन मतलब क्या कि बाधा पहुंचाना। काहे में बाधा पहुंचाना, जो काउंसिल है उसके क्रियाकलाप में बाधा पहुँचाने का हम काम करेंगे, जिससे क्या होगा कि काउंसिल का काम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, लगभग लगभग इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो ये सारी बातें यहाँ पर बोलते हैं। इसके अलावा बोलते हैं council would thus be to work from within the creating deadlock on every measure. तो ऐसी स्थिति में हम काउंसिल का प्रयोग कैसे करेंगे, प्रकार से डेडलॉक बनाने के लिए प्रयोग करेंगे काउंसिल का। कोई भी काम होगा तो वहां पर अड़ंगा लगाएंगे और आगे काम होने से रोकेंगे। तो ऐसी स्थिति में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो मजबूर हो जाएगी कि हमारा जो सेल्फ गवर्नमेंट है, इस टाइप की जो हमारी मांगे हैं वो धीरे धीरे पूरी होंगी। इस प्रकार का इनका मैनिफेस्टो में सामने आता है इनके इरादे। आगे देखते हैं कि gandhi जी का इस मामले में क्या रुख था, उनके क्या विचार थे। Gandhi was initially oppose to the Swaraj proposal of council entry. शुरू में इनका विचार था कि काउंसिल में भाग लेना अच्छा विचार नहीं है, ऐसा gandhi जी का मानना था। But after he release from prison on health ground in February 1924, he gradually move toward a reconciliation with the Swarajist. जैसे ही 1924 में मतलब इनको बोला गया कि इनकी हेल्थ नहीं अच्छी थी तो उनको जेल से पहले ही छोड़ दिया गया। तो ऐसी स्थिति में उन्होंने पाया कि स्वराजिस्ट से मतलब मेल मिलाप करके ही रहना ज्यादा अच्छा है, मतलब कांग्रेस में डिवीजन नहीं होना चाहिए, ऐसा कहीं ना कहीं gandhi जी के मन में भी था। और साथ ही साथ ये महसूस करते थे कि ये लोग भले इनकी रणनीति कहीं ना कहीं नहीं सही है, लेकिन जो इनका एम है, जो इनकी सोच है, जो साध साधन है, साध्य जो है वो पवित्र है, और उनको भरोसा था कि ये लालच में नहीं भटकेंगे, भ्रष्टाचार में नहीं भटकेंगे, ये अपने ट्रैक पे रहेंगे। तो ये सारी बातें थी। तो आगे हम लोग देख लेते हैं तो gandhi जी का क्या विचार था। He felt public opposition to the program of council entry would be counterproductive. उन्होंने पहले बोला कि पब्लिक में जब इसका अपोजिशन होगा तो ये उल्टा हो जाएगा काम, वुड बी काउंटर रिप्रोडक्टिव, वही कि जनता में दूसरा मैसेज जाएगा। In November 1923 election the Swarajist had managed to win 42 out of the 141 seats elected seat. जो बाद में चुनाव हुआ नवंबर 1923 में, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा था मुझे। तो यहाँ पर सितंबर में क्या हुआ था, मीटिंग हुई थी, सितंबर में मीटिंग हुई, अक्टूबर में मैनिफेस्टो आया और फाइनली नवंबर में हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि इलेक्शन हुआ। तो नवंबर में जब इलेक्शन हुआ तो यहाँ पर 141 जो इलेक्टेड सीट थी उसमें से 42 को इन्होंने जीत लिया। किन्होंने जीत लिया? स्वराजियों ने। एंड द क्लियर मेजोरिटी से सरकार इन्होंने बनाई सेंट्रल प्रोविंस में, जो मध्य प्रांत है वहाँ पर पूरी क्लियरिटी से इन्होंने यहाँ पर सरकार अपनी बनाई। There was a government crack down on revolutionary terrorist and the Swarajist toward the end of 1924। 1924 में सरकार थोड़ा सा यहाँ क्रैकडाउन लाती है और रिवॉल्यूशनरी जो क्रांतिकारी गतिविधियाँ थी वो देखने को मिलती है। तो यहाँ पर ये सब चीजें होती हैं। Both side came to an agreement in 1924। 1924 में दोनों खेमे जो है वो एग्रीमेंट पे आ जाते हैं कि ठीक है, इसको आगे कंटिन्यू करना है ऐसे। इसके बाद अब मतलब कंटिन्यू क्या है, यहाँ पे ये लोग मतलब पीछे हट जाते हैं कि अब इसको कंटिन्यू नहीं करना है, ये सारी चीजें थी। और गवर्नमेंट का जो था वो भी यहाँ पर दबाव देखने को मिलता है और ये लोग काफी ज्यादा अच्छा काम नहीं भी कर सके थे। उसको हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक यही है, इसको समझना है। स्वराजिस्ट की एक्टिविटी कैसी रही काउंसिल के अंदर, ये यहाँ पर देखते हैं। Swarajist lost the support of many Muslims when the party did not support the tenants caused against the Zamindar in Bengal. तो बंगाल में जो जमींदारों वाला आंदोलन एक उठा था उसी बीच, तो उसमें क्या हुआ था कि जो किसान होते थे, जो कृषक थे, वो मुस्लिम थे और जमींदार जो होते थे वो आ, मतलब हिंदू हिंदू बहुसंख्यक थे। तो ऐसी स्थिति में इन्होंने क्या कर दिया कि सपोर्ट कर दिया, ये जो बहुसंख्यक जो हिंदू है उनका इन्होंने सपोर्ट कर दिया। तो ऐसी स्थिति में जो ये मतलब जो सही कृत्य था वो यहाँ पर करने में कहीं ना कहीं असफल हो जाते हैं। Lost the support of many Muslim, समझ रहे हैं आप? तो इससे क्या होगा, जो मुस्लिम थे उनका सपोर्ट यहाँ पर नहीं मिलेगा, उन्हें लगेगा कि यार ये तो हिंदुओं वाला काम कर दिए, ये चीज हो जाती है। फिर रिस्पॉन्सिविस्ट अमंग स्वराजी, स्वराजियों की जो मूवमेंट था, स्वराजियों का जो एक खेमा था उसके अंदर भी कुछ लोग प्रतिक्रियावादी थे, काफी ज्यादा रिस्पॉन्सिव थे। जैसे कि उसमें सबसे मेन नाम था लाला लाजपत राय जी का, मदन मोहन मालवीय, एन सी केलकर। तो ये जो हिंदुत्ववादी पुनरुत्थानवादी वाला कॉन्सेप्ट होता है ये इन लोग के अंतर्गत पाया जाता था। तो ये क्या करते थे, कई बार ये मुद्दे से भटक जाते थे। जैसे कि मोतीलाल नेहरू जैसे लोगों पर, जवाहरलाल नेहरू जैसे लोगों पर आरोप लगाते थे कि ये गोमांस खाते हैं, ये मतलब इनकी जीवन शैली, तो इस टाइप के जो विचार थे तो ये कहीं ना कहीं फूट का कारण बनने लगता था। तो they advocated cooperation with the government and holding of office wherever possible. तो इन्होंने जो इनका हिंदुत्ववादी वाला ये जहाज रिस्पॉन्सिविस्ट वाला मेथड, तो उसके कारण क्या हुआ कि ये अपनी कुछ खास मांगों को पूरा करवाने के एवज में कहीं ना कहीं सरकार से जुड़ने लगे थे। ठीक है, advocated cooperation with the government and holding of office whenever possible. तो ये वाली बातें हो गई। Thus the main leadership of the Swarajist party retract faith in mass civil disobedience and withdraw the from, from legislature in March 1926। तो होता क्या है यहाँ पर, लीडरशिप जो मेन थी स्वराजिस्ट की पार्टी की, तो इनका मास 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 Civil डिसोबियंस इसका ध्यान हट जाता है, इनका मतलब विश्वास हट जाता है कि व्यापक स्तर पर जो मास लेवल पर Civil डिसोबियंस है उससे उनका विश्वास हट जाता है और वो आंदोलन को वापस ले लेते हैं मार्च 1926 में। मार्च 1926 में आंदोलन को वापस लेने की बात होती है।
आंदोलन का क्या मतलब सॉरी लेजिस्लेचर जो है यहाँ पर जो मतलब भाग ले रहे थे ना, तो इससे अब ये हटने की बात करते हैं क्योंकि मास जो था उसका इन पर विश्वास कम हो रहा था। In 1930 the Swarajist finally walked out as result of the Lahore Congress resolution on Purna Swaraj. अब लाहौर में पूर्ण स्वराज वाली बात जब 1930 के सेशन में हो जाती है तो उसके एवज में अब ये लोग निकल जाते हैं, इससे अपना विड्रॉल कर देते हैं। And the beginning of civil disobedience movement, यहाँ पर ये हमें देखने को मिलता है सी डी एम शुरू होता है, Civil डिसोबीडियंस मूवमेंट सविनय अवज्ञा यहाँ पर शुरू होता दिखाई देता है 1930 में। अचीवमेंट, अब यहाँ पर हम देखेंगे कि आखिर इनका अचीवमेंट क्या रहा, इन्होंने क्या क्या पाया यहाँ पर पार्टिसिपेट करने के बाद। मतलब गवर्नमेंट में जब पहुँच गए, पहली बार राष्ट्रवादी लोग सरकार बनाते हैं तो काफी अलग टाइप का अनुभूति होता है। तो जो जनता थी उसमें महसूस करती है कि हम भी कहीं ना कहीं रूल कर रहे हैं, ये सब तमाम चीजें हैं। तो आगे देखते हैं। With coalition partner they out voted the government several time. कई बार क्या होता था कि गवर्नमेंट का कोई रिजोल्यूशन है तो वो उस पर आउट वोट नेगेटिव रूप से वोट कर देते थे, उसको बाधा पहुँचा देते थे। Even on matter related to budgetary grants and passed adjournment motion, कई बार ये एडजॉर्नमेंट मोशन में पास कराने में मतलब योगदान कर जाते थे और बजटरी ग्रांट जो बजट संबंधी प्रस्ताव है उस पर भी वीटो का मतलब वोट मतलब वोट नकारात्मक साइड से कर देते थे, उसको रोक देते थे, ये तमाम चीजें होती थी। They agitated to powerful speech on self-government, self-government और Civil लिबर्टीज और इंडस्ट्रियलाइजेशन, औद्योगिकरण, इन सब के बारे में पावरफुल स्पीच देते थे जन, जनता के मध्य। तो इससे जो जनता थी वो भी इनसे काफी ज्यादा जुड़ती जा रही थी। Vallabh Bhai Patel was elected, Vallabh Bhai it's not it's Vitthal Bhai ना, विट्ठल भाई चुने गए थे 1925 में जी। तो Vitthal Bhai Patel was elected speaker of Central Legislative Assembly in 1925। 1925 में विट्ठल भाई पटेल चुने जाते हैं केंद्रीय विधायिका परिषद के जो स्पीकर थे उसके रूप में चुने जाते हैं। तो ये भी एक बड़ी उपलब्धि मानी गई थी। इसके बाद the noteworthy achievement was the defeat of the public safety bill in 1928। 1928 में आया था पब्लिक सेफ्टी बिल जो कि पास नहीं हो पाया था, तो ये इसको काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट अचीवमेंट माना जाता है। तो ये करता क्या था इस मतलब ये पास अगर हो जाता तो क्या होता, तो सरकार इसे चाहती थी कि जो उनके अवांछनीय और जो समाजवादी कुछ विचार उभर रहे थे, साम्यवादी कम्युनिस्ट, तो उन्हें रोकने के लिए ये चाहती थी कि ऐसा कोई कृत्य अगर कोई देशवासी करता है तो उसको डिपोर्ट कर देंगे, वो बाहर भेज देंगे। Government to deport undesirable and subversive foreigner, तो ऐसे लोगों को फॉरेनर्स को बाहर डिपोर्ट कर दिया जाएगा, ऐसा पब्लिक सेफ्टी बिल 1928 बोलता था। तो ऐसे सीधा सीधा पूछ सकते हैं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आया था कि एटीन एटीन एट्टी थ्री का जो इल्बर्ट बिल है तो इसका क्या मतलब एम था।
तो इसका एम ये था कि जो यूरोपीय जज हैं तो वही केवल क्यों आ, मतलब आ, वही क्यों ऐसे मामले पर निर्णय लेते हैं जिसमें यूरोपीय से संबंधित मामला है, उसमें इंडियन जो जज हैं भारतीय मूल के, उनका भी हिस्सा होना चाहिए। इस बारे में ये वाला बिल था, इल्बर्ट बिल। आगे देखते हैं, by their activities they fill the political vacuum at a time when the national movement was recouping its strength. तो जो राजनीतिक निष्क्रियता की अवस्था थी, राजनीतिक रूप से जो यहाँ पर निर्वात की स्थिति थी, ऐसी स्थिति में ये लोग यहाँ पर आंदोलन को कहीं ना कहीं जारी रखने पे उसको मजबूती बनाए रख पा रहे थे। तो ये चीज थी। They expose the hollowness of the Montford scheme. जो motegue chemsford का जो रिफॉर्म था वो वास्तव में वो कितना मजबूत है, कितना वो सार्थक है, वो ये लोग इसको प्रकट करते हैं, सामने लाते हैं। They demonstrated that the council could be usually used creatively. तो ये यहाँ पर ये भी प्रदर्शित कर जाते हैं कि जो काउंसिल है इनका प्रयोग रचनात्मक तरीके से किया जा सकता है, बिल्कुल यहाँ पर किया जा सकता है। ये चीजें हो गई। इसके बाद हम देखते हैं ड्रॉबैक्स क्या थे, कुछ इनकी कमियां रह गई थी जो कि इनको जो कि इनको नहीं होनी चाहिए थी पर हो ही जाती है, हर जगह हो जाती है। Swarajist lack a policy of coordinate their militancy in inside legislature with the mass struggle outside. मतलब अंदर से इनका जो विचार था काफी काफी कैसा था, मिलिटेंसी वाला था, उग्रवादी विचार था, और जो जनता बाहर मास मास स्ट्रगल कर रही है, मतलब आपस में ये साम्यता नहीं हो पाती है, समझ रहे हैं आप। मतलब कोऑर्डिनेशन, यहाँ पर कोऑर्डिनेशन का अभाव पाया जाता है, जो इनके अंदर के विचार है वो लेजिस्लेचर के अंदर, लेजिस्लेचर के अंदर के जो विचार है वो, और जो जनता है बाहर है, तो दो तरीके से इन्हें लड़ना था। तो ये कहीं ना कहीं अलगाव की स्थिति देखने को आती है। They rely totally on newspaper reporting to communicate with the public. जनता से जुड़ने के लिए, उनको महसूस करने के लिए ये पूरी तरह से न्यूज़पेपर की कटिंग्स पर निर्भर होने लगे, जो कि काफी गलत है। इन्हें खुद जनता में जाके काम करना चाहिए था, जो कि यहाँ पर ये करने में असफल हो जाते हैं। एंड um, मतलब ये क्या है कि ऑब्स्ट्रक्शन की भी अपनी एक सीमा होती है, मतलब कि कितना आप विरोध कर करके कितना आप चेंज ला सकते हैं, इसकी एक सीमा थी, तो वो उतना सीमा से अधिक नहीं कर सके। They could not carry on with their coalition partners very far because of conflicting ideas which further limited their effectiveness. तो उनके जो काउंटर पार्ट होते थे, उनके जो साथी होते थे, उनमें आपस में ही वैमनस्य का भाव और तमाम आ, मतलब मतभेद उभरने के कारण वे उनकी ताकत को, उनकी शक्ति को यूटिलाइज नहीं कर सके और प्रभावी रूप से यहाँ पर काम नहीं कर पाते हैं। They fail to resist the perk and privilege of power and office. तो पावर और ऑफिस जो मतलब इन्हें जो शक्तियां प्राप्त हुई थी सत्ता में जाने के बाद, इसको भी यूटिलाइज करने में कहीं ना कहीं असफल रहते हैं। They fail to support the peasant cause in Bengal, जो हमने शुरू में डिस्कस किया था कि जो बंगाल में जो किसान थे उनकी समस्याओं को ये सॉल्व करने में कहीं ना कहीं गलती कर जाते हैं। And lost support among the Muslim member who were pro peasant. तो ऐसे जो मुस्लिम सदस्य यहाँ पर पाए जाते थे जो कृषकों के दुख को समझ रहे थे उस केस में, तो उनका ये सपोर्ट यहाँ पर खो देते हैं। तो ये कुछ कमियां हो गई कि न्यूज़पेपर पर मतलब ट्रस्ट कर रहे हैं और कोऑर्डिनेट करने में कहीं ना कहीं इनके अंतर्गत कमी है, कुछ मतभेद हो गए हैं और जो बाधा करने वाली राजनीति उसकी अपनी सीमाएँ होती हैं, ये सारी बातें हो गई। और जो इनको जो चीज़ें प्राप्त हुई थी उसको भी अच्छे तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पाए कहीं ना कहीं, अपने प्रिविलेज को, अपने विशेषाधिकारों को, ये सारी बातें यहाँ पर हो गई। आगे क्या है, जब ये लोग लेजिस्लेटिव असेंबली में चले गए तो दूसरी ओर जो इनका विचार था नो चेंजर वालों का कि हमें अंदर नहीं जाना है, तो वो करते हैं कंस्ट्रक्टिव वर्क, रचनात्मक कार्य। तो इनका जो काम था इसको समझ लेते हैं। The No Changer devoted themselves to constructive work that connected them to the different section of the masses. तो इन्होंने इनको समाज के विभिन्न जो वर्ग थे, सामान्य जो वर्ग था, इसको जोड़ने का काम किया कांग्रेस से। तो यहाँ पर क्या देखने को मिलता है कि आश्रम की स्थापना की जाती है, तरह तरह के आश्रम स्टैब्लिश किए जाते हैं जहाँ पर young men and women worked among tribal, जो जो जनजाति समुदाय था उसके मध्य जो युवा पुरुष और महिलाएँ थे वो जाकर काम करते थे और शेड्यूल कास्ट और लोअर कास्ट के लोगों के लिए वो लोग काम करते थे और उन्होंने लोकप्रिय बनाया चरखा और खादी को। चरखा और खादी को लोकप्रिय बनाने की दिशा में लोग काम करते थे। नेशनल कॉलेज और स्कूल की स्थापना यहाँ पर देखने को मिलती है, जो कि student were trained in a non colonial ideological framework, जहाँ पर बच्चों को ट्रेन किया जाता था किस हिसाब से, जो उपनिवेशवादी विरोधी विचार हैं उस हिसाब से इन्हें ट्रेन किया जाता था। इसके अलावा जो हिंदू मुस्लिम एकता है उसके मामले में अच्छे काम देखने को मिलते हैं। जो अस्पृश्यता थी उसके निवारण के लिए कई काम, और जो विदेशी कपड़े और विदेशी शराब थी, और तो ये ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिलने देखने को मिलती हैं। जो बाढ़ आ जाती है कई बार तो उसमें ये लोग राहत पहुँचाने की दिशा में भी काम करते थे। तो ये सारे काम रचनात्मक के अंतर्गत आते हैं। साथ ही साथ जो रचनात्मक कार्य थे इसने एक बैकबोन का काम किया Civil डिसोबीडियंस के मामले में, क्योंकि ये एक प्रमुख रूप से Civil एक्टिव ऑर्गेनाइजर था, एक मतलब एक बेस पॉइंट के रूप में यहाँ पे काम किया। ये दो बार सीडीएम हो गया, यहाँ पे हो गया ना Civil डिसोबीडियंस। तो इन्होंने काम किया बैकबोन की तरह Civil डिसोबीडियंस मूवमेंट के दौरान। तो एक मतलब आधारशिला एक प्रकार से ये बना रह गया था आगे के लिए। क्रिटिक ऑफ कंस्ट्रक्टिव वर्क, तो अब रचनात्मक कार्यों का थोड़ा सा आलोचना। तो इसमें क्या है कि नेशनल एजुकेशन जो थी वो कहाँ तक पहुँची दरअसल, वो केवल लोअर और मिडिल क्लास तक ही पहुँची, और वो भी शहरी वर्ग के, शहरी वर्ग के लोअर मिडिल क्लास तक पहुँची और रिच पीजेंट तक, जो धनी कृषक समुदाय था बस वहीं तक पहुँची, एकदम ये लोअर Classes तक ये नहीं पहुँच पाई। साथ ही साथ एक चीज और देखने को मिलती है कि ये लोग जो थे, ये जो नेशनल कॉलेज की स्थापना हुई उसमें नाम लिखवा लिए, लेकिन एक समय के बाद इनका यहाँ से मोह भंग होने लगता है। ये सोचते हैं कि मतलब नौकरी मिल जाती और गवर्नमेंट में काम करते, तो इन चीज़ों की वजह से ध्यान इनका हट जाता था और ये ज़्यादा सफल नहीं हो पाया था। मतलब लोग झुक जाते थे किसकी ओर, जो गवर्नमेंट द्वारा एस्टैब्लिश स्कूल और कॉलेज थे उसकी ओर झुकाव देखने को मिल जाता था। इसके अलावा जो पॉपुलराइजेशन करना चाहते थे, लोकप्रियता खादी की बढ़ाना चाहते थे, वो भी कठिन टास्क हो गया था, क्योंकि जो खादी होता था वो जो विदेशी आयातित कपड़ा होता था।
उससे महँगा होता था। खादी विदेश से आयातित कपड़े की तुलना में महँगा होता था, तो उसको पॉपुलराइज करना मुश्किल होता था कहीं ना कहीं। साथ ही साथ जो कंस्ट्रक्टिव वर्क था उसकी भी कहीं ना कहीं अपनी सीमाएँ थी और लोग सारे के सारे इतने समझदार होते नहीं कि आप उनको समझाओ कि अनटचेबिलिटी और जातिवाद की सब समझाना कितना कठिन है। आप जानते हैं आज के समुदाय में कठिन है, तो तब कितनी कठिन बात थी। Emergence ऑफ न्यू फोर्सेस, अब यहाँ पर हमको देखेंगे कुछ नई प्रकार की शक्तियों का भी उदय हो रहा होता है, जिसमें सबसे मेन थी जो समाजवादी विचार थे वो, इसके अलावा जो यंग पावर था, यूथ था वो, और ट्रेड यूनियन, ये सारा यहाँ पर उभर कर सामने आता है। नए नए प्रकार के विचार और जो विदेशों की जो गतिविधियाँ थी उन सबसे प्रभावित कई बार होता था, तो ये सामने आता है। तो ये इसी समय पे था। सबसे मेन बात यहाँ पर होती है कि जो मार्क्स ने एक थॉट दिया था, जो जो मार्क्स बोलते हैं कि जो एक शोषक और शोषित वर्ग वाली कॉन्सेप्ट, तो वो यहाँ पर पॉपुलराइज हो जाता है। उसके अलावा जो समाजवादी विचार है वो पॉपुलर हो जाता है। तो the ideas of the Marx and socialist thinker inspired many young nationalist inspired by the Soviet revolution and dissatisfied with the Gandhian ideas and the political programme began advocating radical solution for the economic, political and social ills of the country. तो इनका मानना था कि जो गांधी जी की फिलॉसफी है, साथ ही साथ जो हमारा स्वराजी है और जो नो चेंजर्स है, ये सारों की जो फिलॉसफी है वो भारत की आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक समस्याओं को दूर करने के लिए पर्याप्त नहीं है, वो कहीं ना कहीं असफल होगी। तो ऐसा इनका मानना था। तो ये क्रिटिक थे किसके किसके, दोनों के क्रिटिक होते थे, स्वराजी स्वराजवादियों के भी और नो चेंजर दोनों के ये क्रिटिक होते थे, दोनों की आलोचना किया करते थे। इन्होंने क्या एडवोकेट किया, किसका मतलब समर्थन किया, ये समर्थन करते हैं एक लगातार उपनिवेशवादी विरोधी विचारधारा का, साथ ही साथ उसमें मिला हो क्या, एक पूर्ण स्वराज का मतलब वो कॉन्सेप्ट, पूर्ण स्वराज भी नहीं चाहिए और जो एंटी इंपीरियलिज्म है वो होना चाहिए। तो ये बात यहाँ पर करते हैं कि कंप्लीट हमें पूरी तरह से स्वतंत्रता चाहिए। Were influenced by awareness, stirred the need of the combined nationalism and anti-imperialism with the social justice and simultaneously raised the question of internal class oppression by capitalist and landlord. तो उन्होंने बोला कि जो राष्ट्रवाद है, जो राष्ट्रवाद की भावना उभर रही है, साथ ही साथ जो उपनिवेशवाद विरोधी धारणा उभर रही है, इसको मिलाना चाहिए। इसमें मतलब एक ज-, एक जरूरी कंपोनेंट होना चाहिए सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय का कॉन्सेप्ट होना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने क्वेश्चन उठाया कि जो, अ, इंटरनल क्लास का डिवीजन है, यानी कि एक पूंजीवाद होता है, एक मतलब पूंजीपति वर्ग होता है जो कि संख्या में कम होता है, लेकिन इसका जो वर्चस्व है वो नीचे वाले स्ट्रेटा के ऊपर काफी ज्यादा होता है। और इसी प्रकार से जो लैंड लॉर्ड है, कृषक समुदाय में अगर देखा जाए तो एक लैंड लॉर्ड होता है और वो बाकी सबको नीचे वालों को दबा के रखता है। तो ये जो चीजें हैं इसको, इसको इसमें मिला देना चाहिए हमें, किसमें, जो राष्ट्रवाद का जो हमारा कॉन्सेप्ट है उसमें, और साथ ही साथ जो उपनिवेशवाद विरोधी विचारधारा है तो इसे मिला दो। मतलब क्या कि हमें आज़ादी चाहिए केवल, केवल मतलब उपनिवेशवादी और ब्रिटिश से नहीं, हमें आज़ादी चाहिए इस सिस्टम से भी।
मेन रूप से समाजवाद यही कहता है कि समाज में इक्वालिटी होनी चाहिए, बराबरी का बात होना चाहिए, क्योंकि जो लेबर, मार्क्स बोलते थे यही कि जो लेबर है, जो लेबर वर्ग है वही फैक्ट्री में अधिकांशतः काम करता है और जो इसकी जो मेहनत है उसके बल पर ये पूंजीवादी मतलब मजा करते हैं और सारा एंजॉयमेंट इससे उठाते हैं। तो कहीं ना कहीं ये शोषण का काम करते हैं और ये हमेशा एक शोषक और एक शोषित वर्ग होता ही होता है। इस टाइप से हर एक चीज की व्याख्या इसी हिसाब से ये लोग करते थे। आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना होती है 1920 में ताशकंद में। ताशकंद कहाँ है? ये अभी उज्बेकिस्तान में है, उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद। अब 1920 में जब इसकी स्थापना हुई थी तो उसमें भाग लिया था एम एन रॉय, अब अमानी मुखर्जी और कुछ लोग और थे and other after the second Congress of Comintern. Comintern की दूसरी कांग्रेस की बाद ये चीज होता है क्या, 1920 में सीपीआई की स्थापना, जिसमें भाग लिया था एम एन रॉय, अबानी मुखर्जी ईटीसी ने। तो यहाँ पर एम एन रॉय ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्हों जिन्हें कि लीडर बनाया, लीडर चुना गया था कमिंटर्न में, ठीक है। 1924 में कई अन्य जो कम्युनिस्ट होते थे समाजवादी, इनको ये इनको जेल कर दिया जाता है। इन पर कानपुर बोल्शेविक कंस्पिरेसी का केस चलाया जाता है। कानपुर बोल्शेविक षड्यंत्र का केस चलाते हुए इन्हें जेल में डाल दिया जाता है। इसमें मुख्य नाम है हमारे Shripad Ahmad Dange, C S A Dange, Muzaffar Ahmad, Shaukat Usmani, Nalini Gupta, ठीक है। नाम याद रखना है कानपुर वाले केस के लिए कौन कौन, डांगे, मुजफ्फर अहमद, शौकत उस्मानी, नलिनी गुप्ता ईटीसी। इसके बाद क्या होता है कि 1925 में इंडियन कम्युनिस्ट कॉन्फ्रेंस की मतलब बैठक होती है। इंडियन कम्युनिस्ट कॉन्फ्रेंस की बैठक हुई कानपुर में। तो इन्होंने क्या किया कि जो सीपीआई की स्थापना 1920 में हुई थी उसको और फॉर्मलाइज कर दिया, इसको और संगठनिक स्वरूप प्रदान कर दिया। 1929 में governor government crack down on communist resulted in the arrest of the trial of the बत्तीस लीडिंग कम्युनिस्ट। तो यहाँ पर जो सरकार थी अब ये क्या करेगी, ये इनको क्रैक डाउन करने का, इनको दबाने का प्रयास करेगी। तो इस दिशा में काम करते हुए लोग बत्तीस जो नेतृत्वकारी जो कम्युनिस्ट लोग होते थे इनको ये लोग ट्रायल चलाते हैं इनके ऊपर। ट्रेड यूनियनिस्ट और लेफ्ट विंग के जो सारे लीडर थे इन सबके ऊपर ट्रायल चलाया जाता है और उनको मेरठ में प्रसिद्ध जो केस था उसके अंतर्गत यहाँ पर इनको सजाएं दी जाती हैं। तो यहाँ पे इसको बोला जाता है मेरठ षड्यंत्र केस, मेरठ कंस्पिरेसी केस। तो ये चीजें हो गई। 1920 में सीपीआई की स्थापना, 1925 में इसको फॉर्मलाइज किया जाना, इसके साथ ही साथ 1924 में कानपुर बोल्शेविक कंस्पिरेसी केस जिसमें नाम आया श्रीपद अहमद डांगे, मुजफ्फर अहमद, शौकत उस्मानी, नलिनी गुप्ता ईटीसी का। इसके अलावा यहाँ पर क्रैक डाउन होता है उन्नीस सौ उनतीस में जब कुछ लोगों को अरेस्ट करके जेल कर दिया जाता है और इसको नाम दिया जाता है मेरठ षड्यंत्र केस। साथ ही साथ हम पाते हैं कि यहाँ पर जो यूथ वर्ग था, जो यूथ कम्युनिटी थी, इसका भी काफी पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है। कैसे? क्योंकि क-, क-, पूरे जगह पे क्या हुआ कि स्टूडेंट लीग्स की स्थापना हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पर इनकी students league establish and student conference की मतलब स्थापना देखने को मिलती है। 1928 में जवाहरलाल नेहरू ने प्रेसाइड किया था ऑल बंगाल स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस। तो ऑल बंगाल स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस को हेड किया था जवाहरलाल नेहरू जी ने 1928 में, ये देखने को मिला। साथ ही साथ जो पीजेंट थे उनका एजुकेशन देखने को मिलता है, जो कृषक समुदाय था वो भी कई जगह विद्रोह करता है यहाँ पर। तो रंपा रीजन जो था आंध्र प्रदेश का, वहाँ पर, राजस्थान में, और जहाँ पे रैयतवाड़ी क्षेत्र होते थे कहाँ पे, बॉम्बे और मद्रास में, बॉम्बे और मद्रास के रैयतवाड़ी क्षेत्र। इसके अलावा गुजरात में बारदोली सत्याग्रह को हेड किया था वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा 1928 में। तो ये सारे भी इसी सम, इसी टाइम में, इसी को इसी क्रोनोलॉजिकल पीरियड में देखने को मिलता है। क्या क्या हो गया, रंपा वाला हो गया, और राजस्थान में कुछ विद्रोह हुए, और बॉम्बे और मद्रास में रैयतवाड़ी में, ठीक है, रैयतवाड़ी का जहाँ क्षेत्र लगता था बम्बई और मद्रास में वो, और गुजरात में बारदोली सत्याग्रह बाय वल्लभ भाई पटेल। साथ ही साथ हम यहाँ पाएँगे कि जो ट्रेड यूनियन है इसके मामले में काफी ज्यादा वृद्धि होने को मिलती है। जो ट्रेड यूनियन आप मूवी देखते रहे होंगे पहले जो पुरानी होती थी, तो उसमें अधिकांश मूवी में दिखाते नहीं कि एक मिल का मालिक होता है और उसकी मिल में बहुत सारे लोग काम करते हैं, और ये क्या फिर एक तो यूनियन बनाएँगे, फिर एक हीरो होगा, राजेश खन्ना टाइप कुछ बना देते थे, कभी अमिताभ बच्चन बना देते थे। तो ये ये लोग क्या मतलब उसी, उसी को, वो हमारा नेता है, हम उसकी बात मानेंगे। अब ये बोलते थे कि जो सारे इनको बोनस दो और ये सारी बातें, मतलब बहुत कॉमन सा बहुत मूवी होता था। कई बार इनकी जो लड़की होती थी <laughs> कई बार इनकी लड़की होती थी वो उनकी प्रेमिका हो जाती थी, तो ये सारी बातें होती थी। तो <laughs> trade union movement was led by All India Trade Union Congress. तो यहाँ पर All India Trade Union Congress की स्थापना होती है ए I T U C की 1920 में। लाला लाजपत राय इसके पहले प्रेसिडेंट बनाए जाते हैं, दीवान चमन लाल इसके पहले जनरल सेक्रेटरी, जनरल सचिव बनाए जाते हैं, ठीक है। 1920 में All India Trade Union Congress की स्थापना याद रखना है, बीएड के एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन, I remember. Next है मेजर स्ट्राइक ड्यूरिंग दी 1920 include those in Kharagpur railway. अच्छा, कई जगह स्ट्राइक देखने, देखने को मिलती है, जैसे कि खड़गपुर रेलवे में वर्कशॉप में, Tata iron steel and work में जमशेदपुर में जो था टिस्को, वहाँ पर बॉम्बे टेक्सटाइल, बॉम्बे टेक्सटाइल मिल में, मिल में देखा कि डेढ़ लाख लोग वर्कर जो थे वो पाँच महीने तक स्ट्राइक पे रहते हैं। समझ रहे हैं आप, पाँच महीने तक स्ट्राइक करना वर्कर्स पे कितना लोड रहा होगा। यहाँ पर लॉकडाउन में मतलब लग रहा है लोगों को कितनी तकलीफ हो रही है। तो ये सारी चीजें। बकिंघम कर्नाटक मिल में स्ट्राइक, तो यहाँ पे तीन चार जगह स्ट्राइक देखने, देखने को मिली हमें। Kharagpur railway workshop, Tata iron and steel works, Bombay textile mill और साथ ही साथ बकिंघम, बकिंघम कर्नाटक मिल। उसके अलावा हम लोग देखते हैं कि मई 1923 में पहला मई दिवस सेलिब्रेट किया जाता है मद्रास में। भारत का पहला मई दिवस 1923 में सेलिब्रेट किया गया मद्रास में। ये सारी चीजें, तो ये मतलब क्या है कि उभार दिखा रहा है कि जो ट्रेड यूनियन वगैरह था ये इसी कारण ओरिजिनेट हो रहा था, क्योंकि यहाँ पे समाजवादी और मार्क्सवादी विचार फैल रहे थे।
साथ ही साथ जो यहाँ पर शोषक और शोषित वर्ग वाला चूँकि कॉन्सेप्ट है, समाजवाद यही बात करता है ना कि समाज के सभी लोग इक्वल हैं और हमारे इंडिया में ये कैपिटल से रिलेटेड नहीं है देखा जाए तो ये सोशल नॉर्म से रिलेटेड है, जो जातिवाद पर ज़्यादा आधारित है, क्योंकि यहाँ पर एक जो हमारे चतुर्वर्णीय व्यवस्था है, इस पर जो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य और सबसे नीचे जो शूद्र होते हैं, ऐसा मतलब माना जाता है सो कॉल्ड, तो ये एक प्रकार से एक अनटचेबल वर्ग अलग होता है और सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइट कौन होता है, यही लोग होते हैं। तो यहाँ पर देखा गया अपने इंडिया में कि इनका एक उभार देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पर जो शोषक वर्ग था वो कहीं ना कहीं जाति से संबंधित था। तो यहाँ पर कौन कौन से ऐसे मूवमेंट होते हैं ये देख लेते हैं जल्दी से। तो जस्टिस पार्टी की स्थापना होती है मद्रास में। सेल्फ रिस्पेक्ट आत्मसम्मान का जो आंदोलन हुआ वो 1925 में हुआ पेरियार के अधीन। पेरियार जी का फुल फॉर्म होता था, फुल नाम होता था ईवी रामस्वामी नायकर पेरियार, ठीक है। तो ये आते हैं। सत्य सत्यशोधक समाज की कुछ एक्टिविटी देखने को मिलती है। सतारा महाराष्ट्र में इनका हेड हेडक्वार्टर होता था। भास्कर राव जाधव जी काम कर रहे थे महाराष्ट्र में। महार सत्याग्रह से अंबेडकर जी ने ऑर्गेनाइज करवाया था, अंबेडकर जी ने महाराष्ट्र में। तो ये हो गया महार सत्याग्रह। Radical Ezhavas under the K Ayyappan and C Kesavan in Kerala. Kerala में के, के अयप्पन और सी केसवन इन लोगों ने भी मतलब जाति वाले आंदोलनों में अपनी भूमिका निभाई। यादवों का बिहार में आंदोलन देखने को मिलता है कि बिहार में ये ये विरोध करते हैं, सोशल स्टेटस में इम्प्रूवमेंट की डिमांड रखते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे यूनियनिस्ट पार्टी अंडर फजल फजल ए हुसैन, ये पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी की स्थापना होती है फजल ए हुसैन के अंतर्गत। तो यहाँ पर ये सारी बातें हमें देखने को मिलती हैं। तो आज के लिए इतना ही है, नहीं अभी एक और है। अच्छा, revolutionary activities within and without toward socialism. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि रिवॉल्यूशनरी गतिविधियाँ भी देखने को मिलती हैं जो कि जिनका झुकाव किधर की ओर है, सोशलिज्म की ओर। मतलब आप समझ रहे हैं, मतलब कि जो क्रांतिकारी थे वो अभी तक क्यों लड़ रहे थे कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उससे हमें छुटकारा पाना है। लेकिन अब ये जो क्रांतिकारी उभर कर आ रहे हैं, इनका मानना है कि केवल उपनिवेशवाद और ये केवल ब्रिटिश हमारे दुश्मन नहीं है, हमारा दुश्मन ये भी है कि जो जमींदारी व्यवस्था है वो है, और हमारा जो जो साहूकार वाला ये है, जो जातियाँ हैं, जातियों के अकॉर्डिंग जो डिवीजन है, ये सारा गलत है, ये सब मानव मात्र का शोषण करता है, ये सब के विरोध हम करेंगे। कैसे, जो भी हमारी रणनीति है वो रणनीति क्या थी, क्रांतिकारी होना। तो ये बा, सारी बातें थी। This line was adopted by those dissatisfied with the national strategy of the political struggle. जो भी राजनीतिक संघर्ष की स्ट्रेटजी से अपना मादा नहीं रखते थे, उस पर बिलीफ नहीं करते थे, तो वो इस खेमे में आते हैं। With its emphasis on the non violence. तो ये नॉन वायलेंस वाला कॉन्सेप्ट से बिल्कुल इनको दो चार नहीं करते थे, इसको बिल्कुल तवज्जो नहीं देते थे। यहाँ पर दो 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 स्ट्रैंड डेवलप होते हैं। एक होता है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, जिसमें अधिकांश मतलब नॉर्थ इंडिया वाले जो क्रांतिकारी थे वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो H R A Hindustan Republican Association, तो ये काम करता था हमारे पंजाब और यूपी और बिहार के क्षेत्र में। दूसरा जो स्ट्रीम हमें देखने को मिलता है युगांतर अनुशीलन ग्रुप, और लास्ट में जो हमारा चिटगांव में रिवोल्ट होता है वो सूर्य सेन जी ने किया था 1930 के दशक में, जिसमें कुछ लेडीज भी प्रीतिलता और ये सब सामने आती हैं, सुनीति चौधरी। तो ये, ये बंगाल में हुआ था। तो ये ये सारे बंगाल के हैं, युगांतर अनुशीलन ग्रुप और चिटगांव वाला रिवोल्ट, तो ये वाले बंगाल के हो गए। और एक दूसरा एक वर्ग हो गया Hindustan Republican Association H R A वाला, जो कि पंजाब यूपी बिहार में काम कर रहा था। तो अभी इतना ही है, इसे हम लोग कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट सेशन में। यहाँ सर, यहाँ से मतलब रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी ड्यूरिंग द 1920। अच्छा, अब एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी प्रेस करना होता है आई थिंक। और उसके अलावा अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो एक हमने बनाया है टेलीग्राम चैनल, जो कि इसी नाम से Hummingbird classes नाम से आप सर्च करेंगे वो मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर यह है कि इस चैनल पे आप देखेंगे कि कंप्यूटर साइंस के भी वीडियोस आ रहे हैं, वो मेरा छोटा भाई है वो बना रहा है कंप्यूटर साइंस की वीडियो, तो हो सकता है आप कभी कंफ्यूज होते हो, इरिटेट होते हो, तो अगर आप ये चैनल मेरा ज्वाइन कर लेंगे तो उसमें मैं केवल ये वाला मतलब डालती हूँ अपडेट, ये हमारा history वाला और जो भी हम और भी कुछ सोच रहे हैं तो वो सब डालेंगे, तो केवल उसका नोटिफिकेशन आएगा, कंप्यूटर साइंस वाला वहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आएगा, तो आप तुरंत वहाँ से एक्सेस कर पाएंगे, इसको देख पाएंगे। और साथ ही साथ थोड़ा सा शेयर करिए, उसको स्प्रेड बढ़ाइए। चलिए फिर मिलते हैं, thanks for watching, take care.